कैसे हैं आप सब? तो आज की इस वीडियो में हम लोग FYUP four year under grade programme NEP new education policy 2020 के तहत जो लागू हुआ है, उसमें FYUP Semester-4 में आप सभी बच्चों का Major Paper-6 History का आज हम लोग पेपर नंबर जो 6 या MJ6 बोल सकते हैं आप लोग, उसका क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके पेपर में आएगा वो हम लोग डील करने वाले हैं, यानी कि समझने वाले हैं। और ये क्वेश्चन जो रहेगा आप सभी बच्चों के लिए हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में अवेलेबल रहेगा। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर अगर न्यू आए तो चैनल Subscribe करिएगा, साथ में Bell आइकन पे क्लिक करिएगा ताकि इसी प्रकार भविष्य में जब भी हमारे न्यू वीडियो आएंगे तो सबसे पहले आपको Notification मिल जाएगा। आपको हमारा Telegram Group, Facebook, Instagram, Twitter सब कुछ लिंक देखिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां जुड़ना रहेगा आप हमसे जुड़ सकते हैं। इसके अलावा देखिए हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन पे जो भी आपके कोर्सेज रहेंगे वो सारे के सारे प्लेलिस्ट बना हुआ है। प्लेलिस्ट के तहत आप सभी बच्चों देख के अपने अपने कोर्स को कंप्लीट करें। Graduation संबंधित जो भी आपको अपडेट चाहिए वो हमारे चैनल पर मिलता है और पढ़ाई के सारे देखिए यहाँ कंटेंट अवेलेबल मिलते हैं। इसलिए जितना हो सके अपने दोस्तों को, अपने भाइयों को यहाँ हमारे चैनल के साथ जरूर जोड़िएगा। तो चलिए पहला सवाल शुरू करते हैं। देखिए पहला सवाल आपसे पेयर पूछा सकता है कि वर्साई की जो संधि हुई थी उसके जो मुख्य उपबंध थे उनका आपको वर्णन करना है। और ये पेपर में आपको 15 या 20 नंबर का सवाल देखने को मिलेगा। Describe the main provision of the Versailles treaty. ये सवाल पेपर में छोड़ के मत आइए क्योंकि 15 से 20 नंबर आएगा और मैक्सिमम आप सभी बच्चों को कम से कम ये 5 से 6 पेज लिखना पड़ेगा, 15 से 20 नंबर दिया जाएगा क्योंकि हिस्ट्री का पेपर लिटरेचर है जहां पर आप सभी बच्चे जितना ज़्यादा लिखिएगा उतना ही अच्छा रहेगा। इसलिए हम लोग ये क्वेश्चन जो डील करेंगे वो बड़ा क्वेश्चन है, 15 से 20 नंबर मिलेगा आप सभी बच्चों को। साथ ही साथ ये वाला क्वेश्चन हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में समझेंगे। देखिए पहला ही बताया हुआ यहाँ पर उत्तर के रूप में कि जो वर्साई की संधि हुई थी वो जर्मनी के साथ की गई। अगर आपको पूछा जाए कि एमसीक्यू में पूछा जाए कि वर्साई की संधि हुई थी वो किस देश के साथ हुई थी, तो जर्मनी के साथ की गई थी। जो भी मित्र राष्ट्र थे द्वारा की गई जो सभी संधियों में यह एक महत्वपूर्ण संधि थी, यानी जो भी मित्र राष्ट्र थे उनके साथ ये किए जाना सबसे कैसे महत्वपूर्ण संधि के रूप में एक था। इस संधि का जो मसविंदा जो है वो 4 महीने के अनवरत परिश्रम कर, यानी कह सकते हैं इसका जो फॉर्मेट तैयार हुआ वो लगभग 4 महीने लग गए इसे बनाते हैं। 250 पृष्ठ टोटल 250 पेज में छपा हुआ यह संधि 15 भागों में इसे बांटा गया था और इसमें टोटल 440 धाराएं इसमें लिखी गई थी। 7 मई 1919 को मित्र राष्ट्र ने जर्मनी प्रतिमंड-, जो प्रतिनिधिमंडल के सम्मुख संधि का जो मसौदा है या मसौदा कह सकते हैं आप लोग, स्वीकार करने के लिए इसे प्रस्तुत किया था। जर्मनी को 2 सप्ताह का समय विचार विमर्श के लिए दिया गया था, यानी जर्मनी को 2 सप्ताह दिया गया कि आप देख लीजिए आपके लिए क्या सही है क्या गलत है, इसमें सब कुछ बता दिया गया। जर्मनी की जो आम जनता, अखबार और राजनीति जो है संधि की शर्तों से अंतुष्ट, अ, असंतुष्ट थे, यानी उनको ये पसंद नहीं था ये संधि। इससे जो लॉयड जॉर्ज ने चिढ़कर पुनः युद्ध की धमकी दी थी। जर्मन जो भी राजनीतिक उन्होंने शांति की शर्तों पर विचार किया और 26 दिनों के बाद अपनी तरह से 60,000 शब्दों का एक क्या किया उन्होंने, एक जो प्रस्ताव मतलब रखा वो एक विरोध प्रस्ताव उन्होंने क्या किया प्रस्तुत किया। जर्मनी ने शिकायत की कि जिन शर्तों पर उसने आत्मसमर्पण किया था जो प्रस्तावित संधि में उन सिद्धांतों को यहाँ पर क्या किया, जो मतलब जो सिद्धांत भेजा गया उनमें इन बातों का उल्लंघन किया गया। उसका कहना यह था कि जर्मनी की जो नई सरकार है वो पूर्ण रूप से प्रजातांत्रिक है, यानी डेमोक्रेटिक है, और राष्ट्र संघ की सदस्यता के लिए वो साथ साथ इच्छुक भी है। निःशस्त्रीकरण की शर्तें केवल जर्मनी पर ही नहीं बल्कि जो समस्त जो भी राज्य हैं या कह सकते राज्यों पर लागू की जानी चाहिए। विश्व युद्ध के लिए जर्मनी को एकमात्र जो जिम्मेदार बताना है वो पूर्णतः इन्होंने बताया गया था गलत है। जर्मनी ने संधि की सभी शर्तों को मानने में असमर्थता जताई, लेकिन जो मित्र राष्ट्रों की दृढ़ता, यानी जो भी मित्र राष्ट्र थे सबकी दृढ़ता के साथ जर्मनी को लास्ट में झुकना पड़ा और छोटे छोटे संसाधनों, जो बेसिकली अमेंडमेंट जिसे कहते हैं, संशोधन के बाद पाँच दिनों के भीतर जर्मनी को ये संधि पर हस्ताक्षर करने को कहा गया। मित्र राष्ट्र ने यह भी स्पष्ट कर दिया कि हस्ताक्षर नहीं करने का अर्थ है कि जर्मनी पर फिर से क्या होगा, पुनः आक्रमण होगा। सीडेमान सरकार ने संधि को अस्वीकार कर त्यागपत्र दे दिया। अंत में वहां की दूसरी सरकार ने संधि जो था उस पर क्या क्या हस्ताक्षर किया। हस्ताक्षर कर लौटते समय जर्मनी जो प्रतिनिधियों पर पेरिस की जनता ने ईंटें पत्थर फेंकने स्टार्ट कर दिए। दूसरे दिन जर्मनी की एक समाचार पत्र ने कहा, कहीं हम भूल ना जाएं, नाम से एक उन्होंने आर्टिकल छापा था, लेख छापा था। द्वितीय विश्व युद्ध के बीच जर्मनी पर वर्साई जो संधि बेसिकली लाद कर बो दिए गए थे। और ये आपको हिंदी में मैंने समझाया। अब यही चीज देखिए, आप में से जो भी छात्र छात्रा इसे इंग्लिश में लिखना रहेगा। तो ट्रीटी ऑफ वर्सालिस वो बेसिकली जर्मनी के लिए किया गया था। यही बात जो हिंदी में हमने कंटेंट में आपको बताया, यही बात यहाँ पर आपको इंग्लिश में लिखा हुआ रहेगा। तो आप में से अधिकांश बच्चों जिनको भी लगता है कि भाई हमें पेपर इंग्लिश में लिखना चाहिए, आप इस वीडियो को यहाँ पर पॉज करिए, इसे अपने कॉपी में नोट डाउन करिए, पेन पेपर लेके बैठिएगा तो समझते भी चलिएगा, प्लस एग्जाम के लिए आप लोग तैयार भी होते चलिएगा कि आपको कम समय में जो पंद्रह से बीस नंबर सवाल आएगा वो लिख भी लीजिएगा चार से पांच पन्ना। तो ये पूरा यहाँ पर आपको फॉर्मेट लिखा हुआ है इंग्लिश में, जो चीज हमने हिंदी में यहाँ पर पढ़ा। नीचे चलते हैं, देखिए यहाँ पर ये भी इसको इसी का पार्ट है तो इसे भी लिख लीजिएगा। ये हमारा पूरा इंग्लिश वाला पार्ट कंप्लीट होता है। अब हमारे देखिए नेक्स्ट पार्ट में बताया गया वर्साई जो संधि है उसकी शर्तें क्या थी, क्योंकि बिना शर्तें जो शर्तें रखी गई थी इसलिए जर्मनी वहां सामने झुकना नहीं चाहता था, क्योंकि उसमें देखिए वो असंतुष्टता का भाव था उसकी जनता में। क्या है शर्तें, चलिए जानते हैं यहाँ पर। तो पहला बताया हुआ है कि राष्ट्र संघ वर्साई में जो विलियम कह सकते हैं विल्सन के दबाव पर छब्बीस जो धाराएं थी वो राष्ट्र संघ जो संघ से उससे संबंध जोड़ी गई थी। वास्तव में जो मित्र राष्ट्र थे इसके पक्ष में तो नहीं थे, लेकिन प्रथम विश्व में विश्व युद्ध में अमेरिका के अस्त्र शस्त्र तथा चौदह सूत्री जो सिद्धांतों से सहयोग का नकारना उसे कठिन था। लॉर्ड जज ने लिखा कि विल्सन शांति जो शांति संधियों की केवल उस भाग को जिसमें राष्ट्र संघ की व्यवस्था थी सबसे अधिक महत्व देता है, इसके लिए वो कोई भी त्याग करने के लिए तैयार था, लेकिन अंत में उसके कठिन प्रयास से ही राष्ट्र संघ का निर्माण हुआ। राष्ट्र संघ का जो उद्देश्य होता है वो अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ाना होता है, साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय शांति होगी, सुरक्षा होती है, इनको भी कायम करने का काम होता है हमारे पास राष्ट्र संघ का। तो ये पहला कंडीशन था जो आपको यहाँ हिंदी में लिखा हुआ मिलेगा, और यही कंडीशन देखिए आपको यहाँ पर इंग्लिश में मिल जाएगा। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन कि on the pressure of Wilson के कारण ये लिखा गया था, तो ये फर्स्ट हमारे पास पॉइंट है शर्तों वाला, ठीक है। तो वीडियो को पॉज कर लीजिएगा और इंग्लिश में लिखिएगा।
अगला है हमारे पास प्रादेशिक व्यवस्था। एल्सान लोरेन जर्मनी पराजित जो पराजित देश था, अतः उसको दंडित करने के लिए जर्मन के कई प्रदेशों को उसे छीन भी लिया गया था। 1871 में जब फ्रांस ने जर्मनी से एल्सास लोरेन ले लिया था, वर्साई संधि के कारण यह तय हुआ कि जो भी प्रदेश फ्रांस के हैं उनको फ्रांस को लौटा देना पड़ेगा। वर्साई संधि के प्रावधानों से इसको सम्मिलित कर लिया गया और एल्सास लोरेन जो क्षेत्र था वो फ्रांस को फिर से वापस उन्हें लौटाना पड़ा इसी संधि के कारण। तो ये कंटेंट आपको फिलहाल यहाँ हिंदी में है। अब इसी चीज को यहाँ पर देखिए आपको इंग्लिश में लिखा गया है टेरिटोरियल अरेंजमेंट के हिसाब से, तो यहाँ से यहाँ तक आप लोग लिख लीजिएगा। अगला हमारे पास है पॉइंट बताया हुआ है कि राइनलैंड फ्रांस जर्मनी की सैन्य शक्ति से भयभीत था। उसका जो प्रधानमंत्री था क्लीमेंसो, फ्रांस को सुरक्षित करने के लिए राइनलैंड क्षेत्र पर किसी न किसी तरह से फ्रांस का जो प्रभाव है वो यहाँ रखना चाहता था। लेकिन लॉर्ड जॉयज और विल्सन ने इसका क्या किया, घोर विरोध किया कि ऐसा करने से दूसरा एल्सास हो गया, लॉरेन बनेगा, जो भविष्य में युद्ध का कारण बन सकता है। काफी समझाने बुझाने पर क्लीमेंसो तैयार हुआ और कुछ निश्चित यहाँ पर समय के लिए इस क्षेत्र में जो मित्र राष्ट्र थे उनकी सेना यहाँ रखी जाए ताकि जर्मनी जो है इसका उपयोग अपनी शक्ति बढ़ाने के लिए नहीं कर सकता था। राइनलैंड को बेसिकली तीन भागों में बांट दिया गया था, उत्तरी, मध्यवर्ती और दक्षिणी भागों में। वर्साई संधि के अनुसार यह तय हुआ कि मित्र राष्ट्र की जो सेनाएं उत्तरी भाग पर पाँच साल तक, मध्यवर्ती जो भाग है उस पर दस साल तक और दक्षिणी भाग पर पंद्रह साल तक यहाँ मौजूद रहेगी। इसके अतिरिक्त यह भी तय हुआ कि राइन नदी के किनारे या दाएं भाग के इकतीस मील चौड़े प्रदेश पर जर्मनी किसी भी प्रकार की यहाँ पर किलाबंदी नहीं कर सकता और यदि जर्मनी यहाँ पर संधि की किसी शर्तों का पालन नहीं करे तो मित्र राष्ट्र की जो भी सैनिक मौजूदगी है उसकी अवधि और क्या कर सकती है, बढ़ाई जा सकती है, यानी टाइम यहाँ पर बढ़ाया जाएगा, निगरानी रखने के लिए कहा जाए तो। ये वाला हिंदी में लिखा हुआ है और यही बात देखिए यहाँ इंग्लिश में लिखा हुआ है, तो आप में से जो भी बच्चे इंग्लिश में लिखना रहेगा वो इसे इंग्लिश में लिख लीजिएगा। तीन पार्टों में बांटा गया, वही बताया हुआ देखिए यहाँ इंग्लिश में, तो इसे लिख लीजिएगा, वीडियो को पॉज करते रहिएगा, लिखते रहिएगा। अगला पॉइंट है देखिए यहाँ पर सार। जब हमारे पास, जब फ्रांस राइन के तटवर्ती क्षेत्र पर अधिकार नहीं कर पाया तो उसने जो सार वाला क्षेत्र था उस पर अधिकार करने के लिए दावा पेश किया। वास्तव में ये जो क्षेत्र है वो कोयला खानों के लिए बहुत ज्यादा फेमस था। फ्रांस ने तर्क किया कि जर्मनी ने युद्ध के समय फ्रांस के संपूर्ण कोयले के खानों को बर्बाद कर दिया, अतः सार के जो कोयले के खानों पर उसका अधिकार होना चाहिए। लॉर्ड जॉयज और विल्सन फ्रांस की मांग को जायज बताते हैं, लेकिन वे नहीं चाहते हैं कि सार के इलाकों फ्रांस का अधिकार हो, क्योंकि वहां की संपूर्ण जनता जो है वो जर्मन नस्ल की थी। अंत में जो व्यवस्था की गई है उसके अनुसार जो सार प्रदेश है बेसिकली उस पर शासन व्यवस्था की जो जिम्मेदारी है वो राष्ट्र संघ को सौंप दी गई और उसके खानों को फ्रांस के जिम्मे यहाँ पर सौंप दिया गया था। फ्रांसीसी प्राधान्य वाले एक आयोग का यहाँ पर मतलब कमेटी का बेसिक गठन हुआ जिसने सार क्षेत्र पर शासन करना था और यह भी तय हुआ कि 15 वर्ष के बाद जो लोकमत होगा उन लोकमत द्वारा निश्चित किया जाएगा कि सार क्षेत्र के लोग जर्मनी के साथ रहना चाहते हैं या फिर फ्रांस के साथ, वो जनता डिसाइड करेगी। यदि लोकमत जर्मनी के पक्ष में हुआ तो जर्मनी को फ्रांस में कोयले खानों को खरीदना होगा और वर्साई संधि के तहत जो भी सार क्षेत्रों को फ्रांस को यहाँ पर सौंप दिया गया। और यही बात देखिए यहाँ इंग्लिश में लिखा हुआ है, तो फिर से वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, सार वाला क्षेत्र लिख लीजिएगा, ठीक है।
वीडियो को पॉज करते रहिएगा, इंग्लिश में जब भी लिखना रहेगा वीडियो को पॉज करिएगा, लिखते लीजिएगा। अगला बताया हुआ पॉइंट में यहाँ पर कि बेल्जियम और डेनमार्क की जो प्राप्ति है, यहाँ पर यूपेन नहीं होगा, यूपेन हो गया, मास्टन हो गया और मेलमेडी का प्रदेश जो है वो बेल्जियम के अधीन कर दिया गया। और जो यहाँ पर स्विंगविंग में जन्म संग्रह हुआ, उत्तरी स्लेमबर्ग पर डेनमार्क का अधिकार हो गया और दक्षिणी स्लेमबर्ग जर्मनी के साथ ही बेसिकली रह गया। तो यहाँ लिख लीजिएगा according to Belgium and Denmark treaties of Eupen, Montserrat, Malmedy, ठीक है, यह लिखा लिया, लिख लीजिएगा इसे। फिर अगला पॉइंट है कि जर्मनी की जो पूर्वी सीमा, जर्मनी की सबसे अधिक नुकसान जो है उसे पूर्वी सीमाना पर उठाना पड़ता था। मित्र राष्ट्रों ने यहाँ पर स्वतंत्र पोलैंड के राज्य के निर्माण का निर्माण का यहाँ पर कार्य किया। फिर डाजिंग को स्वतंत्र नगर के रूप में परिवर्तित कर दिया गया और मित्र राष्ट्र की संरचना में रख दिया गया। मैमल का जो बंदरगाह था लिथुआनिया को सौंप दिया गया और जर्मनी चेकोस्लोवाकिया जो था उसको एक राज्य की मान्यता दे दी गई। उसे पूरी साइलेसिया का छोटा सा भाग भी देना पड़ा। इस प्रकार जो प्रादेशिक व्यवस्था के अंतर्गत जर्मनी को यहाँ पर पचास हजार वर्ग मील का क्षेत्र देना पड़ा। और ये बात बताया हुआ है तो इसे लिख लीजिएगा, ठीक है, यहाँ से लिख लीजिएगा, इंग्लिश में लिखा हुआ है तो ये वाला इंग्लिश वाला पार्ट रहा हमारे पास, इंग्लिश में लिखिएगा। अगला पॉइंट है देखिए हमारे पास, जर्मनी उपनिवेश जर्मनी के साथ प्रादेशिक समझौता करने प्रदेश और सत्तर लाख की जो आबादी आबादी थी उसे साथ में यह भी खोनी पड़ी। के बाद मित्र राष्ट्र ने जर्मनी के उपनिवेश पर विचार करना शुरू कर दिया। मित्र राष्ट्र जो थे वो जर्मनी उपनिवेशों को अपने अपने साम्राज्य में क्या करना चाहते, मिलाना चाहते थे। अमेरिकी राष्ट्रीय जो विल्सन थे उस टाइम, इसका कड़ो, उसका कड़ा बेसिकली विरोध किया, लेकिन मित्र राष्ट्र किसी भी तरह अपने जो साम्राज्यवादी मंसूबों को पूरा करना चाहते थे, जिसके लिए उन्होंने संरक्षण प्रणाली की शुरुआत की। प्रशांत महासागर के कई जो द्वीप थे और अफ्रीका महादेश में जर्मनी के चार उपनिवेश थे। इन सभी उपनिवेशों को जर्मनी को छोड़ना पड़ा, जिससे क्या हुआ, यहाँ पर मित्र राष्ट्र के संरक्षण रखा गया था। इस प्रकार की जो प्रादेशिक व्यवस्था थी उसने जर्मनी को अपने तेरह जो प्रतिशत भूभाग और दस प्रतिशत जो आबादी था उससे उसे हाथ धोना पड़ा, ये बताया हुआ है। और ये बात देखिए इंग्लिश में लिखा हुआ है, तो फिर से वीडियो को पॉज कर लीजिएगा और इसे इंग्लिश में लिख लीजिएगा। अगला पॉइंट है यहाँ हमारे पास है कि जो सैनिक जो व्यवस्था थी, वर्साई संधि की सैनिक और आर्थिक जो व्यवस्थाओं ने प्रादेशिक व्यवस्था को पूरा किया और जर्मनी सेना की जो अधिकतम संख्या एक लाख यहाँ निश्चित कर दी गई और जर्मन प्रधान जो रहेगा वो सैनिक कार्यालय ही यहाँ पर टोटल समाप्त कर दिया गया कि ऐसा नहीं रह सकता। अगला इंग्लिश में लिखा हुआ लिख लीजिएगा फिर से। अगला बताया हुआ देखिए यहाँ पर कि आर्थिक व्यवस्था जो है वर्साई संधि की दो सौ इकतीस धारा, इकतीसवीं धारा में जर्मनी और उसके जो सहयोगी राज्यों को प्रथम विश्व युद्ध के विस्फोट के कारण एकमात्र जिम्मेदार यहाँ माना गया था और इसी आधार पर जो मित्र राष्ट्र थे को युद्धों में जो क्षति उठानी पड़ी उसके लिए जर्मनी को इसकी क्षतिपूर्ति का आने का मतलब जो भी लॉस हुआ भाई आप भरोगे। क्षतिपूर्ति की जो वास्तविक रकम संधि द्वारा की गई थी कि यह व्यवस्था की गई थी कि 1921 तक जर्मनी पाँच अरब डॉलर दे और एक क्षतिपूर्ति आयोग को अंतिम रकम निश्चित करने की यहाँ पर जिम्मेदारी भी दी गई थी। युद्ध काल में जर्मनी फ्रांस के लोहे और कोयले का भरपूर यहाँ उपयोग किया था।
अतः जो लोहार कोयले की खानों से भरा पड़ा सार का इलाका था, वो पंद्रह वर्ष के लिए फ्रांस को दे दिया गया। इस अवधि के समाप्त होने पर सार का जो भविष्य था, लोकमत द्वारा तय होने का प्रावधान किया गया। यदि सार की जनता जर्मनी के पक्ष में निर्णय देगी तो जर्मनी को वहां की खानों से फिर फ्रांस को क्या करना पड़ेगा, खरीदना पड़ेगा। और ये इंग्लिश में बताया हुआ तो लिख लीजिएगा इसे, वीडियो को पॉज करिएगा, आराम से लिखते रहिएगा। अगला और लास्ट पॉइंट है हमारे पास कि नैतिक जिम्मेदारी युद्ध विस्फोट कराने के लिए जर्मन जो नेता होते उनकी नैतिकता, जो नैतिक निंदा यहाँ पर की गई और अंतर्राष्ट्रीय नियमों में संधि हो गए और युद्ध के नियमों के उल्लंघन के लिए उन्हें दोषी करार दिया गया। सम्राट केसर और उसके अन्य कह सकते उच्च जो पदाधिकारी थे पर युद्ध यहाँ अपराध के लिए मुकदमा चलाकर इन्हें सजा देने की बात भी कही गई, जो वर्साय संधि में यहाँ पर की गई थी। यद्यपि इस प्रयास में जो भी मित्र राष्ट्र थे उनको आंशिक सफलता मिली। मित्र राष्ट्र युद्ध की जिम्मेदारी जर्मनी पर थोपते समय अपने ही के जो विजयी तेवर को नहीं भूल गए थे और उन्होंने ना उन्होंने ना न्याय की बात यहाँ पर की थी। वास्तव में जिस आधार पर जर्मनी के कुछ लोगों पर यहाँ पर युद्ध अपराधी होने का मुकदमा चल रहा था, उसी तरह के यहाँ पे जो मित्र राष्ट्र थे उनके कुछ नागरिक भी किए थे, जिसके लिए उन पर भी मुकदमा चलाया जाना था। जो कह सकते हैं फिर से पुनः जो प्रथम युद्ध के, के लिए केवल जर्मनी को दोषी ठहराना उचित नहीं था, क्योंकि बैडनबर्ग के अनुसार मित्र राष्ट्र भी प्रथम विश्व युद्ध को शुरू करने में उतने ही दोषी थे जितना कि बेसिकली जर्मनी था। फिर भी मित्र राष्ट्रों ने विजयी होने की स्थिति का लाभ उठाकर जर्मनी को कह सकते हैं यहाँ पर दोषी करार दे दिया गया और उस पर वर्साई संधि लगाकर थोप के उसे पंगु बनाया। वर्साई संधि की 231 धारा के अनुसार सारे नुकसान और क्षति की पूर्ति जो वो जर्मनी करना था, लेकिन संभव नहीं था। इसके अतिरिक्त जर्मनी में विविध अंतर्राष्ट्रीय आयोग स्थित थे जो जर्मनी के राजनीतिक, आर्थिक और सैनिक मामलों में बराबर हस्तक्षेप किया करते थे। यहाँ जो हमारे पर लॉगसम के अनुसार जर्मनी ने क्षतिपूर्ति के लिए कोरे चेक पर यहाँ पर क्या किया था, हस्ताक्षर भी किया था। और ये बात इंग्लिश में लिखा हुआ है मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में, तो इसे लिखिएगा आप लोग, वीडियो को पॉज कर लीजिएगा और लिखते रहिएगा आराम से। तो ये हमारा कंप्लीट होता है आज का Major Paper-6 का आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो 15 से 20 नंबर के पेपर आपको देखने को मिलेगा और इसे नोट डाउन करके 6 से 7 पन्ना में आराम से आप लोग लिख सकते हैं। तो चलिए, आशा करूँ वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो शेयर कर दीजिएगा और इसी प्रकार अगर आपको वीडियो चाहिए आपको एग्जाम से पहले सारे के सारे कंटेंट, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।